दोस्तो आज के इस वीडियो के इंदर मैं आपको practically समझाने वाला हूँ कि अगर आपके neutral में current आ रहा है, neutral में भी अगर आपका tester glow कर रहा है, तो आप उसे कैसे सही करोगे, दोस्तो मैं आपको starting बता देना चाता हूँ, इस समस्या को सही करना काफी जाता आसान है, आपको सबस सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए, क्योंकि अगर सभी बॉर्ड में आपके neutral में current देखने मिल रहा है, तो इसे सही करने का तरीका अलग होगा, और अगर आपके जिफ एक ही बॉर्ड के neutral में current देखने को अलग होगा, सबसे पहले हम एक मिनट में समझ लेते हैं, कि अगर आपके सभी बोर्ड में, न्यूटल में करंट देखने हमें, तो आपको इसे कैसे सही करना है, आपको क्या क्या चीज़े चेक करनी है, तो दोस्तों देखिए, सबसे पहला पॉइंट आपको ध्यार रहना है, कि इस केस में, कि किसी भी आपका जो switchboard है, उस switchboard को आपको open नहीं करना है आपको क्या करना है आपको we Woah न está और मिटर के अंदर हमारा फेस और न्यूटल आ Hungary होता है और उसके बाद में यहीं सही आउट pur में हमें फेस और रा हुट मिल रहा होता works तो आपको क्या करना है सबसे पिले आपको चेक करना है कि जो मिटर में जहां पे न्यूटल है न्यूटर्ण में करंड नहीं आ रहा है आपको यह जिल्ए चीज स्वर्ड़ करनी है विएको यहांपे ance यहांतहर लोगों होगी क्यों किक्या हमारे मीटर पूर से नीचे फ्ला इसमें भी आपका current आ रहा है उस case में आपको क्या करना है आपको आपके output Markt MCB कहीं आ आम तो नहीं है जो आपकी old tangible ये कही ओन तो नहीं है। आपको इसको ओफ कर देना है और उफ करके वापस करना है अगरONY MCB को ओफ करने के बाद में बंद करने के लेकिन अगर आपके पास में दूसरा case हो रहा है आपकी जो man MCV है इस man MCV को off करने के बाद में man line का neutral है यहाँ पर face आना बंद हो गया है जब आप सिर्फ इसे on करते हैं तभी आपका face आता है तो उस case में आपको क्या करना है तो दोस्तो इस case में बस एक ही समस्या होती है वो हो support side का नूटल आइर इसी भी ऐसे-स इसफिया और कर ने के बाद में जो पूरे घर में जो समस्या आ रही है हमारे नूटल में करणर आनी कि वह सही हो जाएगी लेकिन अब इसके बाद में हम दूसरे तरिके बात करते हैं कि आपका जो पूरा घर है या या उसमें सबी जगे कि हमारा कोई जो अउपकरण है कोई डेवाइस है वह हमारा खराब हो गया है और उसके कारण ही हमार जो शॉकट है उसके नीटल में हमें फेस दिखने हुआ है इसके अलावा आप आपके सभी device को चला के देख सकते हो वो चल रहा है नहीं चल रहा है अगर कोई चल नहीं रहा है तो इसका मतलब खराब हो सकता है और उसी के कारण हमारे न्यूटल में face आ रहा है इसके अलावा एक तरीका यह भी हो सकता है कि आप सारे switches को off करो off करने के बाद में देखो आपके न्यूटल के शौकित में face देखने को मिल रहा है नहीं मिल रहा है तो उस case में क्या करेंगे आप एक एक करके switch को on करेंगे अब जैसे आपने पहले switch को on करा फिर वापत से आप जाके टेश्टर को लगा कि देखो अगर आपका अभी भी टेश पता चल गया कि अगर किसी device से या फिर हमारे board के किसी switch को on करने के बाद में हमें neutral में current देखने को मिल रहा है तो उसे कैसे सही करेंगे लेकिन दूसरा एक और चीज़ आपको द्यान करने है कई cases में क्या होता है हमारे जो board है इस board के हमारे जितने भी switch है यह सभी switch हमारे पह पर आपको क्या करना है जहां से भी हमारे जो यह चीज़ चेक कर लेनी है इसके अलाव यह भी देखेंगे हमारे switchboard को ही open करके देखेंगे कई इसके पीछे तो हमारा lose connection तो नहीं है या फिर open तो नहीं हो गया connection आपको वो देख लेना है इसके अलाव कहीं cases में क्या होता है हमारे man neutral होता है वहा पे हमारा बात बताऊं आखरी के अंदर आपको यही देखना है कि कहीं ना कहीं हमारा न्यूटल ब्रेक हो गया है या फिर कहीं ना कहीं ओपन या लूज हो गया है जिसके कारण हमारे इस सोखिट पे न्यूटल पहुच नहीं पा रहा है अब न्यूटल नहीं पहुच है तो इस कारण क आ रहा है इस समस्या को solve कर सकते हैं उमीद करता हूं आज के छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा आपको आज कहीं वीडियो कैसा लगा प्लीज हमें एक लाइक की जुरूब बताएगा इसी तरी की और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सक आज के लिए इतना ही धन्यवाद